जेपी सिमिंटेट चोखर दुकान सभी तरह के खुपसूरर डिजाइनदार सिमेंट चट से धलाई किया हुआ मजबूत हैं टिकाउ चोखर मात्र एक हजार पे में बनाया जाता है तो आज ही ओडर करें हमारा पता है नामधारी कॉलेज गेट के बगल में गड़वा संपार्ख नमबर 6200-418799 गरवा कांडी प्रखंड चेत्र अंतरगत गोसांद गाउं के कोदवडिय अटोला में नील गायों के आतंग से किसान परेशान होकर खेती छोड़ने को विवश है इस संबंध में मुली धर पांडे ने ततकाल नील गाय के विचर्ण पर रोक लगाने संबंधी कोई थोस कारवाई करने की माग सरकार से की है कांडी प्रखंड शेत्र के दरजनों गाउं में नील गाय का आतंग कायम है कांडी प्रखंड शेत्र के प्रभावित गाउं के किसानों ने हरी सबजी, तेलहन, मक्का के साथ खड़ी फसल की खेती करना छोर दिया है किसान उक्त फसलों का पौधा तयार करने में एडी चोटी एक कर देते हैं और जब पौधा में फल फूल लगता है, वो कुछ लाब प्राप्ट करने का समय आता है, तो दिन हो या रात देखो बधार में विचर्ण करने वाला नील गाए उसको अपना बना बनाया भोजन के रूप में चट कर जाता है किसानों के मनसूबे पर पानी फेने वाले, इस विशालकाय पशु के विचर्ण पर रोक लगाने संबंधी, कोई सरकार की कारगर नीती नहीं होने के कारण लोग खेती करने से मुम मोड ले रहे हैं ग्रामीन किसानों के आजी विका और आर्थिक शोत का मुखे साधन खेती नील गाए के आतंग की भेंट चड़ने के कगार पर आ गया है इस संबंध में प्रग्पिशील किसान्द मुलीधर पांडे एवं भूला मेहता का कहना है कि फसलों पर नील गाए के आतंग को देखते हुए सरकार को चाहिए कि प्रभावित क्षेत्रों में वन विभाग के अधिकारी प्रतिन्युक्त कर नील गाए के आतंग पर काभू पाए इसी प्रकार अन्य कई किसानों का कहना है कि कड़ी महंत से डीजल पंप के माध्यम से सिंचाई की सुविधा प्राफ्थ होने के बाद नद्धी फसल की खेती काफी अधिक मात्रा में होने लगी थी लेकिन नील गाए के आतंग ने किसानों की खुशाली और आर्थिक सम्रिद्धी पर मानो पानी फेद दिया नील गाए के आतंग ने किसानों का कमर तोर दिया है इस पर सरकार को शीक्र काभू पाने की जरूरत है मेरा नाम मुरली मुनहर पांडे है गरांग वसांग तोला कुदवडिया इस गाउं के समस्या कोई नहीं नहीं है लगभग 10-12 सालों से निर्गायों का अखरांता इस्त्रस्य है कि किसान त्रस्थ है जो फसल में अपना खर्ट लगाते हैं वो भी नहीं किसान को आपाता है किसान निर्गायों से परसान है और सरकार इस पर कुछ भी ध्यान नहीं दिया अभी तक इससे पहले मैंने आवाज उठाए थी और सरकार का ध्यान इस पर आखरिष्ट करया भी था लेकिन अभी तक सरकार के तरब से या किसी भी जन प्रतिन निधी के तरब से कुछ भी नह अपने पंचायत में या अपने गाउं में और अपने वाड में सेवी जगा जन परदर्शन करेंगे और इस पर में इसरकार का ध्यान अगर नहीं जाता है तो हम बहुत बड़ा अंदुरन करेंगे इसलिए किसान दिनों दिन अकाल के गाल में समाते चला जा रहा है यहाँ पर खेती के जगा बंतूसी होते जा रहे हैं सारा खेत परती है या जिसमें बोई जा रही है उससे फसल नहीं आते हैं निलगाय उसको खतम कर देते हैं इसलिए मैं सभी से और सभी जन परतिन निधिय करता हूं कि इस पंचायत में या जहां पे भी हमारे ब्लोक में निलगायों का खरंता है उस पर ध्यान देते हुए मुगजा देने का प्रधान किया जाए अन्या था जन अंदुन के लिए हम लोग तयार हैं और करेंगे और जहां तक मैं इससे पहले अगद कराया था और सबस किसान दीनों दीन विधाली की जन के जी रहा है एक तो सरकार कहती है कि पांच के जीए नाज अरे भाई सुचने वाली बात है कि मेरा देश इतना गरीब है कि पांच के जीए नाज जनता को चाहिए किसान को चाहिए इतना गरीब नहीं है अब कभी ने इतना गरीब था और मैं कहना चाहूंगा कि पांच के जी अनाज से क्या एक बिगती एक माखा लेगा। किसान को पांच के जी अनाज नहीं बलकि उसको खेती के लिए पानी और बिजली दी जाए। और हम तो एक कहेंगे कि किसानों को बिजली फिरी दी जाए पानी फिरी दी जाए जिससे कियो खेती आशा धंग से कर सके। मैं और कुछ नहीं कहूंगा बस किसानों के बदहाली के जो आवाज उठाई है इस सरकार समझे बुझे और इस पर ध्यान दे। और नहीं तो मैं इस नौराद के बाद बहुत बलाजन अंदरन करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आर्पि नर्सिंग स्कूल में रोड तनबा गर्वाद जर्खन एन्म डी एन्म डी फार्मा में नमंकन प्राराम है जल्द करें सेट सिनित है संपन्प मुबाईल नंबर है 6207580137 ना रुकेंगे ना जुकेंगे ना ठकेंगे करीबों का एक ही मसीहा विश्रामपूर नगर परिशत के अध्याक्षपत की भावी उमीदवार मुन्शी परसाथ कुपता। हरी होम सारी सिंटर स्टेशन रोड रहला पलामू विश्रामपूर नगर परिसत का सबसे मशूर भरोसे मन्त रेडी मेट कपड़ी की दुकान यहां सारी, जीन्स, टी शर्ट, लेडी सूर, लहंगा, शेरवानी, होट पैंट आधी, उचित मुल्ले पर उपलब्ध हैं हमारा संपर्क नंबर है 9608-5746-738 हमारा संपर्क नंगा रुट हैं